नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel fun and study with Rahul पर। दोस्तों, मैं राहुल चौबे, सहायक अध्यापक, बेसिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश। दोस्तों, मैं शिक्षा विभाग में पिछले चार वर्षों से जुड़ा हुआ हूँ, इसलिए वर्तमान में मैं आपसे K B S P R T exam के बारे में बात करूँगा। K B S P R T अर्थात केंद्रीय विद्यालय संगठन प्राइमरी टीचर, यह एक सेंट्रल एग्जाम है। वर्तमान में इस परीक्षा के लिए फॉर्म पड़ रहे हैं। आगामी चार माह के अंदर इसकी परीक्षा भी करा दी जाएगी। साथियों, यह परीक्षा ऑनलाइन होनी है, जो कि कंप्यूटर के माध्यम से ही होगी। इसमें कितने प्रश्न आते हैं, कितने नंबर के होते हैं, किस तरीके का सिलेबस है, कितने भागों में इसको बांटा गया है, इसके लिए हम आगे देखते हैं। हमारा एक विशेष नोट्स तैयार किया गया है इसके लिए। साथियों, मेरी यही कोशिश है कि मेरे साथ के लोग और आप सभी जो शिक्षा विभाग में आना चाहते हैं, चाहे वो K B S P R T के माध्यम से हो या फिर B T C B Ed शिक्षा मित्र आना चाहते हैं उत्तर प्रदेश के अंतर्गत, तो हमारी ये कोशिश है कि हम जो है एक प्रयास करें अपने साथियों के साथ, ताकि पढ़ाई का आनंद लिया जा सके। तो हम आज K V S P R T के बारे में बात करते हैं कि उसमें कितने प्रश्न आएंगे, किस तरीके के आएंगे, समय कितना होगा, कितने भागों में बांटा गया है, किस तरह की तैयारी करें और कौन सी किताब से हम पढ़ें। तो आगे देखते हैं। तो साथियों, K V S P R T जिसका फुल फॉर्म है केंद्रीय विद्यालय संगठन प्राइमरी टीचर, अब की बार 2022 में कुल पदों की संख्या जो है छः हज़ार एक सौ चौ, छः हज़ार चौदह है और prt जो है, मतलब कि K V S P R T जो अपना कर रही है भर्ती, वो छः हज़ार चार सौ चौदह पदों के लिए परीक्षा कराने जा रही है। अब हम देखते हैं, इम्पोर्टेंट सबसे ज़्यादा है कि परीक्षा में आने वाले प्रश्नों को चार भागों में बांटा गया है। अब ये किस तरीके के हैं चार भाग, इसके बारे में देखते हैं। तो भाग पहला है सामान्य हिंदी, जो कि 10 प्रश्न आएंगे और उसके लिए 10 अंक निर्धार-, निर्धारित हैं, अर्थात कि एक प्रश्न पर एक अंक आपको दिया जाएगा। तो सामान्य हिंदी से दस, दस प्रश्न आएंगे और उसके लिए 10 अंक निर्धारित हैं।
और दूसरा जो है सामान्य अंग्रेजी है, यानी कि इंग्लिश, और इससे भी दस प्रश्न आएँगे। दस प्रश्न के लिए दस अंक इसमें भी निर्धारित किए गए हैं। हमारे दूसरा भाग जो है इम्पोर्टेंट है सामान्य जागरूकता और करंट अफेयर से। इसके लिए आपको सामान्य जागरूकता क्या है और करंट अफेयर्स वर्तमान में कौन क्या कहाँ है, उससे आपको पढ़ाई करनी होगी, जिसके लिए आप स्पीडी की बुक का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्पीडी की बुक इसके लिए अच्छी रहेगी। और एक हिमांशी सिंह की बुक है शिक्षा मनोविज्ञान की, वो आप ले सकते हैं। इसके अलावा यूथ की बुक आपके लिए बेटर रहेगी। और अगला जो है भाग है रीजनिंग, जो कि पाँच नंबर की ये भी है, पाँच प्रश्न आएँगे पाँच नंबर के लिए। और कंप्यूटर से भी हमारे जो है पाँच प्रश्न है पाँच अंकों के लिए। तो कंप्यूटर सामान्य सा कंप्यूटर रहेगा, जो कि आप किसी भी बुक से पढ़ सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब पे हमारी कंप्यूटर की क्लास आगे हम बताएँगे किस तरीके के प्रश्न आएँगे, तो वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा रीजनिंग के लिए आप जो है अरिहंत की बुक से पढ़ सकते हैं, ये आसान रहेगा। तीसरा भाग जो है शिक्षण से संबंधित है, ये very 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 most important होगा साथियों। तीसरे भाग में जो शिक्षण से संबंधित है, जिसमें शिक्षा और नेतृत्व पर दृष्टिकोण, शिक्षा और नेतृत्व पर दृष्टिकोण, जो कि 60 प्रश्न आने हैं, ये भी 60 अंक के होंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण भाग होगा शिक्षण का। चतुर्थ भाग में जो कि prt विषय संबंधित है, जिसमें हिंदी और अंग्रेजी के 40 प्रश्न हैं, 40 अंक के, गणित के 20 प्रश्न हैं, 20 अंक के, और पर्यावरण के 20 प्रश्न हैं, 20 अंकों के। तो कुल मिला के हमारा देखा जाए तो पहले भाग से 20 प्रश्न, दूसरे भाग से भी 20 प्रश्न, तीसरे भाग से 60 प्रश्न और चौथे भाग से कुल मिला के 40, 20, 60, 80 प्रश्न आएँगे। तो कुल मिला के 180 प्रश्न हैं और 180 अंक भी होंगे। इसके अलावा हम आपको बता दें कि ये परीक्षा से आप 180 अंक जो है हासिल कर सकते हैं और वहीं इंटरव्यू से 60, तो कुल 240 का ये आपकी टोटल परीक्षा है, इंटरव्यू और एग्जाम दोनों मिला के। इसके अलावा हम आपको ये बता दें कि आगामी शिक्षक भर्ती जो कि आनी है उत्तर प्रदेश में, वो 2023 में साथियों, 2023 में भर्ती आ रही है, 100% आ रही है। आप लोग तैयारी करते रहें। KVS P कहीं kvs prt का जो साथी एग्जाम दे रहे हैं, जो कि B Ed, B T C, C TET pass हैं, वो तैयारी करते रहें और जो साथी नहीं दे रहे हैं KVS prt, वो आगामी उत्तर प्रदेश में आने वाली बेसिक शिक्षा की भर्ती के लिए भी तैयारी करते रहें। भर्ती आ रही है, इसकी नोटिफिकेशन हमें बहुत जल्दी देखने को मिलेगी। KVS prt के लिए जो बुक हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं उसमें आप यूथ की बुक, यूथ की बुक, यूथ प्रकाशन की बुक ले सकते हैं और अरिहंत की बुक भी ले सकते हैं। इसके अलावा जो है आप यूट्यूब का सहारा लेकर तैयारी को करते रहें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। गुड नाइट, शुभ रात्रि।